हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपका ESIC 2022 का जो mts का एग्जाम डेट है उसके रिगार्डिंग अपडेट निकल कर आ रही है। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिएगा। साथ ही साथ बताऊंगा कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, मतलब एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों वीडियो रहने वाला है। फिर से बोल रहा हूँ, वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा। हम देखेंगे कि इसके एग्जाम डेट क्या हो सकती है, ठीक है, पूरी ही डिटेल में बात की जाएगी। बट दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बेल के बटन को भी दबा दीजिए, जिससे कोई भी अपडेट होगी वो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं कि आपकी एग्जाम की जो डेट है वो कब से रहने वाली है। उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों, देखिए आपको मेरा ESIC UDC का एग्जाम एनालिसिस का वो वीडियो जरूर देखना चाहिए, चैनल पर मिल जाएगा, या मैं इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, esic udc self given analysis के नाम से, तो उसको आप देख लीजिएगा। इससे दोस्तों हुआ क्या कि आपको अंदाज़ा लगेगा कि ESIC के mts में आखिरकार जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो कहाँ कहाँ से पूछे गए हैं। पूरा डिटेल में बात की है मैंने, पूरे 25 क्वेश्चन जीके बताए हैं, मैथ्स में क्या क्या पूछा जा रहा है, इंग्लिश में क्या क्या पूछा जा रहा है, रीजनिंग में क्या क्या पूछा जा रहा है। इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा, इससे आप mts की और बेहतर तरीके से तैयारी कर पाएंगे। तो इसको जाइए और पूरा देख लीजिए, इससे आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। अगर बात करें ESIC की mts की, अ, एग्जाम डेट की, उससे पहले बता दूं दोस्तों, आपने S S C H S L या mts का भी फॉर्म भर रखा है तो उसके लिए हम G K G S class start करेंगे। तो 25 मार्च से लगभग ये क्लास स्टार्ट हो जाएंगी, तो उसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहीं से आपको ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और दोस्तों बता दूं, अ, देखिए ESIC mts exam date से बता, पहले, बताने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि देखिए अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि आप जब मेरा एनालिसिस का वीडियो देखेंगे तो आपको सब साफ पता चल जाएगा कि आप क्या गलती कर रहे हैं, क्योंकि 60 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करने हैं और ये कहीं से भी पॉसिबल नहीं है, और ये तभी पॉसिबल है जब आप ढेर सारे मॉक टेस्ट देंगे। तो ESIC mts के ढेर सारे मॉक टेस्ट आपको मिल जाते हैं Testbook की ऐप पर, तो जाइए वहाँ से लगाइए, क्योंकि मॉक टेस्ट ही आपको इसमें सिलेक्शन दिलाने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर स्पीड और एक्यूरेसी का खेल है और वो आएगा आपको मॉक टेस्ट से। तो देखिए Testbook आपके लिए लाया है, 480 से ज़्यादा एग्जाम मिल जाएंगे, 36,000 से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिल जाएंगे एक ही पास में। mts को तो मिलेगा ही मिलेगा, 480 मतलब अलग से मिलेंगे, ठीक है। मंथली टेस्ट मिलेगा, ईयरली और लाइफ टाइम। आपको ईयरली वाला बेटर रहेगा तो ईयरली वाला ले लीजिएगा। और देखिए इतने सारे एग्जाम कवर होते हैं, SSC, railway, banking, state exam, ये सभी एग्जाम इसके अंतर्गत कवर किया जाए। अगर आपको ये परचेस करना है तो आप हमारा coupon code B1NW47 डालेंगे तो देखिए आपको यहाँ पर 399 दिख रहा है, तो ये 349 का आपको दिख जाएगा जैसे ही आप अप्लाई करते हैं। तो जाइए, लिंक इसका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, ठीक है। तो आपको ये वाला कोड, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये डालना है और लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से जाकर डायरेक्ट आप परचेस कर सकते हैं, क्योंकि यही आपको सिलेक्शन दिलाने वाला है। मैं बार-बार कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि ESIC UDC में जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने यही गलती की कि मॉक टेस्ट नहीं लगाया और उनके अटैम्प्ट कम हुए, ठीक है। तो मॉक टेस्ट ही आपके अटैम्प्ट बढ़ाएंगे और मॉक टेस्ट ही आपको सिलेक्शन दिलाएंगे, तो जाइए ले लीजिए। अब बात करें ESIC के mts की दोस्तों, तो देखिए mts की एग्जाम डेट की बात करें, देखिए आपका 26 और 27 को क्या लगा है, आरबीआई असिस्टेंट का एग्जाम लगा हुआ है, बट उसके भी एडमिट कार्ड अभी तक 21 मार्च हो चुकी है, एडमिट कार्ड अभी तक उन, इन लोगों ने जारी नहीं किए। तो हो सकता है कि ये एग्जाम कैंसिल हो जाए, क्योंकि 5 दिन पहले कौन एग्जाम एडमिट कार्ड जारी करता है। या तो आज आ जाएंगे फाइनली, आज नहीं आए तो ये पोस्टपोन्ड होकर पहुंच जाएगा नेक्स्ट वीक। आरबीआई ज़्यादा लेट नहीं करेगा, तो ये पहुंचेगा नेक्स्ट वीक, यानी कि 3 या 4 अप्रैल को इसका एग्जाम देखने को मिलेगा। फिर अगर आपका mts देखिए, mts का एग्जाम अगर तीन चार अप्रैल को ही होता है तो mts का एग्जाम कहीं ना कहीं आपको अप्रैल के मिड में या लास्ट ऑफ अप्रैल आपको देखने को मिलने वाला है, क्योंकि सबसे पहले आपका mts का एग्जाम डेट के रिगार्डिंग नोटिस आएगा, फिर आपका एडमिट कार्ड आएगा, वो भी दस दिन पहले। तो लगभग आप मान के चलिए बीस से पच्चीस दिन या एक महीने के करीबन आपके पास बचा हुआ है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि मॉक टेस्ट लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाइए। और दोस्तों एक चीज़ और बता दूँ, आप कमेंट करके बताइएगा कि आपने यूडीसी का एग्जाम भी दिया था और क्या आपने आरबीआई असिस्टेंट का भी फॉर्म भरा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको करनी है और मॉक टेस्ट जरूर लगाना है, ध्यान रखिएगा। मैं फिर बोल रहा हूँ वही आपको सिलेक्शन दिलाने वाले हैं। तो इतना ही था दोस्तों, जैसे ही इसकी अपडेट आएगी एग्जाम डेट की ऑफिशियल मैं तुरंत आपको बता दूंगा। तो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल के बटन को दबा देना है। चलिए दोस्तों इतना ही रखते हैं इस वीडियो में, बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।